पहले पीवोपी के माध्यम से आलूत पाधन करने के लिए जब बताया गया तो काफी आश्चर्य जनक हुआ खुद मुझे ही लगा कि पता नहीं ये कितने लोग जुडेंगे, कितने किसान लोग करेंगे हमको पहली बर लग रहा था डर धुड़ा घर से गारजियन से भी डर लग रहा था अपनी में आप में मुझसोस हो रहा था कि पता नहीं होगा कि नहीं होगा हमको ये लगा कि आप गाव में हम बताया महला किसान के सबसाइद समझ सके ना समझ सके कि मन्नि एवां लगा रहे हैं तो होगा यालोई नहीं होगा, मन्नि सक्थ affirm हुआ हुआ था सोच रहे थी कि मैं खाइदा हो घाँ भॉड पर्सल तो बालभाच्चय बोल रहा था, कि कैसा कैसा लगाएं, ममी कैसा होगा, क्या हम लोग खाएंगे, क्या बीति करेंगे लोगों के मन में आशंका लेकिन कुछ नया करने की जाहत यही सच्चाई थी जब हमने उन्हें पहली बार विधी पुर्वक खेती के बारे में बताया था उनके मन के सभी शंकाओं को दूर करने के लिए तथा इसकी विधी पुर्वक खेती को समझाने के लिए उन्हें आलू की विधी पुर्वक खेती की विभिन चर्णो के वीडियो को एक-एक कर दिखाया गया आप जनना चाहेंगे इक उसका परिणाम क्या हुआ यह देखी दिखाने के बाद मुझे इतना इतना गर्व लगा और उन्हों भी गर्व से भोली कि नहीं हम जरूर करेंगे वीडियो देखके पहले हम लोग अपने अनुसार से लगाते थे तो कुछ हटके मतलब कि नहीं हो पाता था या पौधा मर जाता था और इस वर्स वीडियो देखके हम लोग लगाए तो अच्छा महसूस हुआ इस वर्स हम लोग को पौधा अच्छा रहा और अच्छा खसल भी हुआ आलू का खेती तो हम लोग पहले से भी करते थे लेकिन इस बार निकी दी आलू का वीडियो दिखाई और बताई तो उनके विधी से वीज उपचार करके किये हैं मुझे पियोपी के बारे में पता चला तो हमने सबसे पहले मुझे समझ में आया कि आलू का बीज का चेयन कैसी करनी चाहिए चोटा चोटा उसको बीज उपचार किया जो एक साइज में था उसको हम लोग लगाएं और उसमें पैंतालीस कुछ ऐसे दवा बोली थी डालने के लिए तो उसको डाल के हम लोग बीज छटाई करके लगाएं तो आलू अब एक साथ निकलता है पहले जैसे तैसे हम लोग बीज के ले आते थे उसी तरह लगाते थे बीज के छटाई कर रहे हैं किस साइज का बीज होना चाहिए और बीज छटाई करके घोलू को उपचार करके नहीं लगाते थे उपचार करने में भी सुविधा आगया उपचार करके एक जैसा उंगृ लेता था दागी पकड़ लेता था पहले तो पाला मार जाता था फिर यालू अतना नहीं निकलता था इनकी बातों को सुनकर इस बात का असास तो आपको भी हो गया होगा कि इसकी विधी पुर्वक खेती करने से सबको फाइदा होता है लेकिन कितना फाइदा होता है और यह लोग अब कैसा महसूस कर रहे हैं आईए सुनते हैं उन्ही की जुबानी सर हम पीओपी के तरफ से उचार करके लगाएं हैं और यह बिना पीओपी के उचार कर ले ही लगाएं मैं यह आलू पांच छे अजार के नक्सान हो गिया हारी आलू अच्छा हुए उभी लगा कि नहीं कोहस लग जाता था जूल सा तो उसमें निमास रागनियास ब्रह्मास के छिर्पाव कराएं और यह बहुत बेथरा पिछली वर्ष हम लोग जो आलू अपना पीधी से लगाएं थे पिछले वर्ष कई लगाएं थे 25 पेकिटे यालू कोड़े थे और इस वर्ष पी दिवारा परोजेक्त जब देखाए गजा. 2 दो पेकिट लगाते थे तो साथ पेकिटना लिकटाथां लेकिन अब दस बार हुँ लिकला है किसी किसी का य DS लिकला है. तो पहले जितना जमीन में लगाते थे उसमें तो पिछले साल हमारा dpacket हुआ था और इस बार जब हम लगाए है तो उसी जमीन में छे doigt. थोड़ा जगा में लगा है咱 साथ केजी आलू उसमें मेरा पचास केजी आलू निकला . और अच्छा लग रहा है ताकि मेरा अलू अच्छा निकला है तो खूस है घर परिवार से मेरा खूस है अच्छा मेसूश कर रहे हैं अच्छा फिल कर रहे हैं अधिक पैसा आगा तो खूसी तो आदमी उमंग से बर गाता है अब तो लग रहा है कि अब इस करेंगे तो और आगे बढ़ेंगे लेकिन पीछे नहीं हटेंगे. फसल देखके मेरा अच्छा उमीद लग रहा है कि मेरा फसल भी अच्छा निख लेगा. आप तो बहुत खुश है हम लोग, बहुत असुन्दर है. सब परिवार खुश है हैं, बच्ची से बोली, बच्चा सब बोला कि माई तो बहुत सुन्दर वाला बात है. और सभी परिवार हम लोग बहुत खुश हैं, सब परिवार खुश हैं. आज जीस तरह से किसान का आलूथ पादन में बढ़ोत्री हुई है, उसे काफी किसान खुश हैं & जीस तरह से ये उतपादन में बढ़ोत्री हुआ studyn एं तो इतना खुस हैं कि अगले साल जितना इस वर्स हम लोग किसान के साथ हम लोग काम किये हैं, अगले साल इससे दुगुना तिन गुना भी जुड़ेंगे और इसका लाग उठाएंगे. हम खुश है तो हाईए हैं लेकिन घार का फैमली लोग एतना खुश है कि बाब बेटी तुकने सीखनी इसा बतिया बहुत अच्छा खुशी की बाद था अच्छा खुशी की बाद है कि बाद है कि बाद है